आप देखें वर्ल्ड रियल रेक्शन यूटूब चनल वीडियो अच्छले के चनल को लाइक शेर जोर कर दें तो चलते हैं आज की वीडियो का टैटल है फिर पारत से पिट गया यार पाकिस्तान वीडियो फिर देते हैं इस पार रेक्शन तो नमस्का दोस्तों डिडियाट के एक और रेक्शन वीडियो में आप सभी के स्वागत है मैं हुआ लोग तो एक और क्रिकट से जुड़ा वीडियो लेकर आगया हूँ लेकिन ये वीडियो है हमारी अपनी यूटूब का भारत की यूटूब का किट्टूराओ आप सब उनको जानते होंगे बड़े अच्छे रोस्टिंग वीडियो बनाती है इनके तो चर्चे किट्टूराओ के पाकिस्तान तक में भी बहुत जल्वें इनके तो मैंने सुझा कि आज इनके भी एक वीडियो पर मैं रेक्शन दे दूँ तो चले देखते हैं क्रिकट की बात हो रही ह बहुत अच्छा वीडियो बनाती है चले देखते हैं जायरी बात है इनसान अपनी परफॉर्मेंस से खुद को मनवाता है इन्शालला इस बार भी बनवाएंगे ट्रॉफी पाकिस्तान आ रही है इस पर और यह लो मड़ी देखो कितने बड़े बड़े वोल वच्चन कर र कहते हैं से आने के वक्त से पहले बड़ा बोल नहीं बोलना चाहिए हा तो लोमडी मिलगे ट्रॉफी तुम्हें और वही हुआ जिसका डर था कितनी सूची मेरी लोमडी की क्यों मुझे देख रहा है तो वह इतनी खराप्ती बोलिंग बात में बात में स्कोर हुआ एक आद आज भी हमने देखे हैं कि टॉप और ना काम हुआ है तो आप समझते हैं कि बेसिक जो प्रॉब्लम है वो आ कहां पे रहाजीर प्रेशर बहुत था और यह गई ऐसे थे और वह नर्व्स पर जाहरा है पर कंट्रोल करना होता है खुल कर खेलना होता है लेकिन हम पता नी क्य गेम अवेर्नेस नहीं है इतना भी क्या प्रेशर हो गया इतने हाथ पाँप फूल जाते हैं कमाल की टीम है 155 पे दो और 191 पे पूरी टीम फारेख यही तो क्यामत है इस तीम में वह लेवल नहीं है कि यह इंडिया से कंपीट कर सके पाकिस्तान का नाम बदनाम कर दिया इ है किर्केटर को यूँ बदनाम करते हो अच्छे से कम से कम बिचारे अपने सुजवा तो रहे हैं तुमारे लिए सुझी लेकर जाएंगे हलुआ पकाना हलुआ पकाए खुश्तों कर रहे हैं तुमारे मुल्क के लिए अतम हो गया केलर फॉल्ड फॉस्ट क्लास धर्ड क्ल पता चाल गया क्रिकिड में भू कोन है यह हमारी बहुत बड़ी अचीवमेंट अलाव इट यो यो कट्टू भाई आपको डिजर्व भी निकरते का पिंडिया के साथ खेलो अलागी कसम पाकिस्तान टीम डिजर्व भी निकरती कि इनको इंडिया के साथ चिलाया भी जाए पता चाल गया क्रिकिड में अब भू कोन है अब सौल पूरे वीडियो में रोते ही रहोगे क्या टीवी तुमारा बाप फोड़ेगा अकर टीवी फोड़ो टीवी तोड़ो मैं चाती हूं तुम टीवी फोड़ फोड़े कितना टीवी फोड़ दो लेकिन एक सेकेंड अरे यार मैं तो भूली गए इनके पास तो खाने को रोटी नहीं ये टीवी कहां से फोड़ेंगे अपना सर फोड़ो मैं बोलती हूं अपना सर फोड़ो चुल्ले में देलो यार मजाएगा मतब अब कहां से उठके चलेगा ओकेण ठीक है ओकेशन बहुत बढ़ा है अगील कोई मुकाबला तो बिलकुल तुम लग तो वहां पर सूरेंडर करके बाहर निकल के आगे हो साउट सिकील स्पिन को बड़ा अच्छा घेल था बई कुल्दी सरेंडर से यार सरेंडर करने में तो पाकिस्तान के लोग बहुत लॉयल हैं फॉरण सरेंडर कर देते हैं अरे वो 93,000 भी सरेंडर कर चुके थे यार याँ बात कर तो यार तो इसमें पाकिस्तानी टीम ने सरेंडर कर दिया तो क्या हो गया मतलब आपनी आप सेना से नहीं पूछोगे कि सरेंडर कर दिया 71 में आधा मुल्क चला गया अरे यहां तो मैच ही हारे हैं भाई अभी ट्रॉफी थोड़ी नहारे हैं ट्रॉफी भी हार जाएंगे तो क्या हो जाएगा मुल्क तो नहीं हारे हैं ने भाई एकफ्तर की तर आपकी सेना ने जो मुल्क हार गई आधी कमाले यार आप लोग इतना बुरा मान जाते यार कभी आप लोग ने अपनी फॉज के लिए तो सरिंडर करने पर इतना बड़ा बवाल किया ही नहीं है बताओ और टीम मैच हार गई तो सरिंडर कर दिया तो भाई आप इस पर बवाल कर रहे हैं जहां बवाल करना चाहिए वहाँ पर नहीं हो रहा है जहां नहीं करना चाहिए कि यहां से कोई डंड़ वापस आएगा नहीं बेचारे चुपचा प्लेयर्स मुझ चुपा के चले जाएंगे फॉच पर फॉरन मिसाइल आ जाएगी एक्दम सीधे डंड़े की शकल में इसे उंगलियों पर ने चाह के बाइर कर दिया चलो जाओ शाबाश अपना मजाग बन पर फॉरयब बेचारें जोने चलो जाएंगे अभी तो एसे लग रहे हैं कि बूंकी नहीं जीतेंगे कि यह के ना हम प्रे करेंगे अलापा करेंगे मरा पाकिसान जीते आज जीतेंगे कल जीतेंगे परसु जीतेंगे रोज आते हैं कोई असा हो जाए कि यार वो एक दम से सारे उटो जाए आप अपने आपको टटो लो अपनी आँखों को खोलो कितने अंधे हो सकते हो यार आप कितने अंधे हो सकते हो आप प्रेम चोपड़ा की जगा प्रियान का चोपड़ा दिखाई दे रही है कितने अंधे हो सकते हो आप आपकी आँखों का नंबर कितना खराब हो सकता है क्या रगर है आपको हमारी मैच कहा जांगे खित्म होगा मैचे बाफ और इन्शाला जितेगा अब भी जीतेगा मैचेगे जृत हुद आजे अंका वह फ्रम परायश साझी क्रोड था उनका ऻाइज भारत में जाकर पाकिस्तान इस ढाद की नाकट वा रहे ते तुम्हें तमीद नहीं एक्षिए नहीं की तरना इंनिंग खिव खत्म होने के कोई आसार नहीं है 14th September दे इंतजार करें से यार, तीन दो मेने तुबी ने वर्ट कब दे इंतजार किता, यचीन मन 14th September दे इंतजार सी, कि गड़ो 14th October रएगी, इंडिया पाकिसान जाएंगे, बड़ा मज़ा आगा एगा इगा बापार आओट हो गया कासा फीलो रहा अच्छा बहुत गंदी विकट मिली है और गंदी विकट मिली है तो रोई शर्मा का बल्ला कैसे चल रहा था बाकि भारत के बल्ले बासों का बल्ला कैसे चल रहा और गंदी विकट मिली है तो जब इंडिया के बोलर्स का प्रदर्शन ठीक रहा तो फिर पाकिसानी बोलर्स क् गंदी विगट सिर्फ आपके लिए थी, हमारे लिए नहीं थी, ओ, बड़ी गंदी सोच है आपके, ये ऐसे ही करते रहेंगे, आपने प्रोफर टाइम ले लिया, इससे बड़ा मुका, इससे बड़ा मुका, इससे बड़ी स्ट्रेज, फिर कहां बाबर को मिलनी थी, ये ही पोका था जवाब देने का, लेकिन, बाबर कैसी-कैसी बोल पर आउट हो रहा हूं, मुझे समझ ही नहीं, आ जिन आ रही कर दाँर है, कि आढर किन और बाबर के ढंटी नहीं, और इसे इतना क्या खोफ है कुल्दीव यादफ का माना कि दो दफार याउट किया हुए ना बस कुल्दीव यादफ ने आपको तो क्या हो गया दो तीन उसको माणने सी उसकी लाइन लाइन खड़ाब होने सी हमारी कौम ये सोचती है कि क्रिकेट मैच के अंदर जो ग्यारा खिलारी खेल रहे हैं इनको कैसे खेलना चाहिए और क्या करना चाहिए इसका फैसला हम लोग आपस में बैठ के कर लेंगे बाबर को पहले बैठ भेज़ दें इमाद से बालिंग करा लें उसको पहला ओवर दे दें आपके तलाश हल करने से कोई फाइदा नहीं होगा आप बहुत ही बड़े हैं समझ जाएं अगर आप ये समझ रहे हैं किर्केट मैच आप देख रहे हैं और 11 खिलारी जो खेल रहे हैं उनको आप आपस में बातें करके किसी तरह मतासिर कर रहे हैं आप अगर टीडी पर भी बैठकर बाते कर रहे होंगे तो 11 खिल रहे हैं वो अपना खेल खुद पेश करेंगे और अपने फैसले खुद लेंगे और कप्तान फैसला करेगा मैंजर फैसला करेगा कोच के साथ मश्वरा करेगा और इस तरह से मैच खेला जाएगा आप से मुता भीने इस पुते क AV ऑू पर यह कींग है हमारा मैंस को कटानी करनी आती है मा इसको पड़े मैच में पर भाएं neighbour ना इसको एपने हनाज कौन सा बालद लगाना है यह केंग है यह कप्तान मिदा बागा अप नकुंगा है यह गंट है यह गंट यह गंट जो आता है इसक पाकिस्तान की सूजी मुझे तो बड़ा मुझा आ रहा है आपको कैसा लगा कमेंट सेक्षन में बता देना आप अपना ख्याल रखना लव यो माई किटकेट्स खैर रोस्टिंग चैनल है तो अब इस पर क्या कहूं रोस्टिंग आज कल सुना ऐसे ही होती है क्यारी मिनाटी से लेकर और सब लोग ऐसे कर रहे हैं लेकिन फिर भी किट्टो ने बहुत सभेभाशा में ठीक तरीके से और लोजिकली रोस्ट किया है कुल जमा बात ऐसी है दोस्तों कि पाकिस्तान की जो टीम है और जो पाकिस्तान की आवाम है ये दोनों एक जैसे हैं पहले तो बड़ी बड़ी बाते करेंगे एकदम गुबारे हीलियम गैस से भर देंगे सारे फूल गए अवाम भी फूल गए क्रिकटर भी फूल गए ये भी फूल गए वो भी फूल गए लें क्या आप पताएए भाईया बलून है न या एक छोटी सी पिन मारा और इतना बड़ा बलून भुट फटे या तो पाकिसान के आवाम भी फटगई पाकिसान के टीम भी फटगई भै देखिए जो वो टीवी वाल एंकर की जो क्लिप लगी थी उनकी बात भले आप उनको मजाकिया करें लेकिन उनकी बात बड़ी सीरियस थी हम और आप बैठ कर बाबर आजम या विराट कोली या रोई शर्मा को ये नहीं कर सकते कि आप ऐसे मैच खेलो या ऐसे शॉट मारो यार बाबर आजम ने तो 50 बना दिया अरे कैसी बॉल पर आउट हो गया अरे भाई बाबर आजम भी अच्छा प्लेयर है ठीक है कोली के बराबर का नहीं है लेकिन फिर भी ठीक है प्लेयर पाकिसान का कैप्टन तो है और 50 तुम मारे उसने परफॉर्मेंस तो दी अब बैड लग कहें किसमत खराब कहें या वो जो रुषानी ताकत होती है आज आती है आप लोग में के अंदर वो रुषानी ताकत साथ कम हो गई थी तो उसकी वज़ा से दिक्कत हो गई याद है आपको मैंने अभी एक हफते पहले 10 दिन पहले क्या बोला था यह वो बिर्यानी और यानी खिडा रहे हैं एक्दम मस्त इस कर देंगे टीम को पूरी बिर्यानी और यानी खाएंगे गुमेंगे फिरेंगे बढ़िया प्राइवेट जेट में घुमाएंगे फिर आएंगे और फिर कहेंगे क्या तुमैच खिलना है तुढ़ आश करना जा देंगे वह वा है है वह हुआ है जो सबकर चर्चें इधर चर्चा उधर चर्चा उधर चर्चे उधर चर्चे और जहाँ परफॉर्मेंस की बात है था पर्फॉर्मेंस निल बटा नाटा कुछ हुआ है नहीं हाँ criticize करना चाहिए मैं यह नहीं कहूँगा कि भाई पाकिसान के टीम के जैसे performance रही है उस पर बोलना ही बंद कर दिया जा नहीं बिल्कुल पाकिसान के मीडिया को पाकिसान के यूटूबर्स को criticize करना चाहिए लेकिन criticize भी ज़रा सब भी अंदाज में करे जी मैं बाबराजम पर थूगता नहीं हूँ और जी मैं तो घंटा बजाता हूँ और जी तो यह करता हूँ यह तरीका मुझे सही नहीं लगता अब criticize करें कि बाबराजम में सही फैसले नहीं लिए बाबर आजम ने बोलर्स का इस्तमाल सही टाइम पर नहीं किया रोटेट नहीं किया या फिल्डिंग सही नहीं लगाई या उनकी जो नीती थी वो सही नहीं थी आप इस चीज की आलोचना कर सकते हैं आप इस चीज को क्रिटिसाइज कर सकते हैं पर्सनल हो जाना कि कुटा है और यह ऐसा है और वैसा है मतलब मैं इंडियन हूँ फिर भी आप बाबार आजम के लिए आप पाकिसानी टीम के लिए ऐसा शब्द इस्तमाल कर रहा है क्योंकि मैं स्पोर्ट्समैन हूँ मैं अभी भी गेम्स केलता हूँ क्रिकट खेलता हूँ बेडमिंटन केलता हूँ तो मुझे फील होता है कि भाई प्लेयर को आप क्रिटिसाइज करिए बट यह परसनल के गालियां मत दीजिए मतलब क्या वो मैं फिर सकूँगा क्या वो प्लेयर पस्मली चाहता था कि मैं खराब केलूँ मेरी टीम मैं हरवाद हूँ और फिर मुझे पाकिसान से भर भर के माँ बहन की गालियां मिलेंगी और मुझे बड़ा मजा आएगा कौन चाहता है ऐसा यार चाहता कौन है ऐसा लेकिन भाई मैंने कहा न कि पाकिसानी अवाम और पाकिसानी टीम और पाकिसानी सियासत पाकिसानी फो सब एकी तर होते हैं सब फुला दिया जाता है इंको और उसके बाद जैसे ही पफॉर्मस के बार आती है सरेंडर जी सरेंड जाहिनु तो जी वीडियो की खतम इंट्रेस्टिंग थी वीडियो उसना भी काफी रोष्ट किया उस पर एकिसम का रोष्ट ही था लोग सा कित्टू ना भी कित्टू है कित्टू जो भी है उसना भी एक्षी तरह रोष्ट किया उस पर लोग साने भी रोष्ट किया यार जब मैच हार जाना तो अपनी हार को खुले दिल चे तस्लीम करना चाहिए कि अपनी पर फार्म कर पाए हम हार गया है बाद खतम अब उस पर यह डायलोग मारना कि पीछ गंदी मिली थी यह हमार मतलब कि कोई भी फार्ड निकालने कुछी करना अपने अंदर फार्ड ना निकालना मैं कहता हूं यह सबसे बड़ी बेगारती है सामने हारे अपनी गल्तियों के वज़ें से खुद पर फार्म निकार पाए हुद हंडर परसंट नहीं दे पाए लगा उसका ब्लेम करना समन अपने वालों की कोई उन्हें को निकालने पाए इस से बड़ी बेगारती मैं कहता हूं और वहीं है सकती अब खेलें उसी वही पिछती इंडिया के बैसमनों के लिए वही पिछती आपके लिए यह तो पंजाबी में वह कामत हो भी लिए आप खोते तो तो कौड को बाना ऐसे और गुष आए उसके मालक पार कि यार इसने गदा थीग ने दिया यही मिसाल पाकिस्तानी युकी बन दिया के पाकिस्तानी थीग ती गिरे खुद है पिछ भी नहीं ठीग थी क्रोड जो था वो लाग डेड़ लाग का वो भी सारे इंडियन्स थे जिसकी वज़ए से हमारे होसले जो है ना वो डगमगाग है, हम डगमगाग है, खेल नहीं सके, पाकिस्तानी स्पोर्ट नहीं थी, आगे मैश भी तो होने ही है, चले खैर बात यह है, वो मेरा बाई जो था ना, बाई जो बातें घल्ट है ना, वो घल्ट का उचा आपके अपने एचाया, लेकर यह बात बिल्कुल था है, कि लोगों ने बड़ा बेस्बरी से 14 अक्टूबर का इंतजार किया है, कि पाकिस्तान और इडिया का बड़ा जबर्दास भायच होगा, लेकर आपके सामने आए, अच्छा बाई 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 नहीं को बुरा प्ले बुरा बुरा प्लेयर नहीं है मैं मानता हूँ, लेकर उसको काप्टेंट्स け लो चोड़ झाहिए-वा जाया क्षफ़ प्राइशर होता है पूरी टीम कोया प्रॉम की जैब प्लेयर होते हैं तो फुरई से होते हैं सफ बैटिंग पध्यानergों जैप फर केप्टर नहीं भी उते हैं वह नहीं नहीं प्रेटर नहीं करते होना रहरा सिर्म कंप, पूरीं टीम तो बहाबरा आजम अभी भी नंबर वान है वन डे में तो नंबर वन मेरा ख्याल में ICC ना रिश्यत लेताय और ना ICC के अपनी पास को रहनी जाए करता है और ना ही आई से सी जो है माझदर गय उनकी ऑंपर ऐसी को बाते हैं इसके मैंसे मतलब को आपके आप है यह गल्ट फैसला अगर वह नमबर वन है जिसका मतलब यह किस वरक्त वह सब से ऊच्छा है। वह अपनी मेनत पुना है। अगर इस पर पाकसण को आएगक इसको नहीं नमबर वन को इंडियन उता अस्टेलियो तो तो मारे कुतों पकस्तान हो नहीं उनके ठीफ करके नहीं ठखना था अगिक्त बात है अगर पकस्तान नमबर वन उनको ट्रोल करना शूर का देगा यूर है यह किया ती गटिया अग्या अग्या भावार खर नहीं है । और तो तो रहा नहीं है , कि सूपारी के जाथ खरख Avec pass कि या की कि तेीम श्मिया कंछी है आज जाए है तो जूट मूट के आई हैं, और तमूझा रबाबर आजर मैं। आदा मैं उसमें यहां आसफुम की जनadaki की बाइब हो जो इतल mutually पाई राव गर्राज मुझाश ध्यूफ सियों मुझे एक मिंट मुझे इक मैंट पने यह नियू यारे छ्वाब देए एंडियम कहते हैं एक मिन, बाप है, एवाप है, यार, एक मिन एक कहता है एंडिया बाप है, वोह psychology भी बाप है, बाप है तो तो जो सारी म की दुनिया की बाप होगा pasta cricket में, होई पाच मिर्थबाशाखा जीता एड एडिया कोई बाप रह पाच मर्थबाशाखा न्यूजिलेंड के बाप रहा है, बंगला देश के बाप रहा है, यार बुरा या चा, पाँच मरतबा जीता है और ने जीता, ठोका है पाँच मरतबा पुरी दुनियों के इस्ट्रेलियन, इंडिया भी उसमें शामल था, या क्या हकायक पर बात करें, कोई मैच आरके तुम गलत होगे, अगर जीते हो तो अपने, ना जीते हो तो फिल्के, यार कैसी बात करते है, यह को स्पोर्ट्स में शित पर नहीं है, तुम मैच क्यों देखते हो पर ने देखते हैं, नहीं देखता, मैने एंड़ पर देखते हो, जब पहला आउट हुआ ना, उसके बाल मैने मैं कि जाता था देखनी नहीं चाहिए? मैंने छोड़ दिया हसा है.. मैं आगर मैं आजगना नहीं था है? तुम्हे देखने नहीं इन वाप मुझे नहीं था फिखना दं की नहीं था या.. थीक है मांता हूं बुरे गंदा केले हार गया लेकिन ये आप ऐसा शायकीन ऐसे नियूने चाहिए हाँ तो दबहो जो गीतो जी आ जो यह दोबरी आप्ट जी जाते हैं तो यह असमाग सरह उठा लैते हैं हमारी यार इस्टेलिया पांच मर्तब आरा गास जीता गरम ने जीता जीता चरण है तो फिर दूनिया का बहा प्रहा है तो lijोड आनना की होता रहता है लेकर dil गंधा HERP एम में रास अच्छकरना साच करना wan tough Ed. wine пр listings मिस्ट्री में सबसे लो सुकुर्प का किस टीम का आप जितनी भी कह देना के नंबर बार गंदे पूरी दुनिया से साब से बेखते टीम अबारी एक नेट मैं आप मुझे शच के रहता है आप अब भाइड औगी वी अपना दे कि मैं रही हो आप अपना दे दिया मुझे मैश में देखता है hen देखता हैं. इसके बाद देखना है, मैश नहीं देखता? आप यह कभी पाकिस्तीन खिर कर्टीम कमामेश चेवरील करता बरा? पार्टी पड़ेगी आप आप मैच देखना हो पूरी दिती नहीं देखना हो पाकिस्तानी प्लेयर तीम अच्छी आए आप नहीं को प्लेयर अच्छी होंगे नहीं आएंगे खेलेंगे बेट रीड परफॉर्मस करेंगे तो पिर मैं देख लगए ऐस्टेलिया क्यों हो यह हार है भर मुझे जांट किसे नहीं लेखने मोरे हंए जोसके थे झार है कुए उस स geliyor पाँच मर्तबाँ बाप रहा है पांच मर्तबाँबख कि आपको गढ़े गोडे का फिरक 지역 लें ऊछ्या टिमकिन Гण कोड़े है रोगे के है दो मैंच से पाउड भाड़ हार जा तिया बड़ी पर दूम क gelmiş इक च стать के घया है ऑफ भी Between कि अधे के साच्छ पर कि सक ना कि ऑटक में कि महाने कोवा है इंडिया भी हैंकि पीपूर मैंझ सुना के रहा है इडिया में भोड़े मैं वोड़े मैंच आ के परハ्ले मैंच лай रहा हुआ डेड़े मैंच एंटिया कहना थे हुआ है मैंने सिर्फ सुना है कि उन्होंने जीता है मैंने क्या कहना चाहिए यह भाई ख़गारी के सब्सक्राइब यह क्या गोवलू मन के बैट बाक्टर मारे सुनी जा रहा है आप तोनों का मुकाबला हो रहा है भाई असनल मानने को तेया मैं एक नंबर की गटिया टीम हमारे पाकिस्तानी टीम आपके मताविक गटिया मेरे बिजदीग बिलकुल है मैं मैं नहीं देखता है आज कि बाद एक मैं नहीं मैं एक आप बाद गया था महाँ पे बेरी सिर्फ नजर पड़ी थी पहला प्लेयर जो है मेरे क्याल में का उन था बैट्समैन इबावल आपके साथ था वो अब्दुल्लाशिक वो ओट हुआ है उसकी दो गिंदे मैंने शिर्फ देखिए वो ओट हुआ है उसकी बाद नहीं देखिए बास मैं से मैंने का नजर पाड़ी की मैंने तो देखना भी दो गिंदों हो नहीं कर नहीं कर दो मिट लग जाते हैं इसका मैं दो तीन मिट है आप उनको मसाश्चा देखता है गिंदों को क्यों इन देखते हैं वो न्या बन्दा था इस वज़ह से, मैंने देखता हमानी ये अभी बात भी अभी बात और नहीं बड़ा है wow, मैं अभी बात जीन कर रह नहीं देख अब बात या बाबर हाच्छा है अच्छा ये बुरा है पाकिस्तान का बाबर आद्जम है रखिन के लाज सी शुकर है वो जूट होगा वो भी जूट होगा तुम भी कहे तो इंडिया की तरह के वो भी जूट है मैं तो अपनी टीम को है मुझे क्या होगा यह जिता है यह जरूर है कि पाकिस्तानी वड़िका में एक मैच भी इंडिया से नहीं जीता लेकि आगे पीछा को भी मैच होगा ना तो उसमें ज़्यादा जीता इंडिया भी है लेकि यह नहीं कहा तो आज रमीज राचा यही कह करता है कि कोई छोटी टीम हो ना उस तो उसके साथथ पाकिस्तान का मैच हो तो बड़ा रिकार्ड बना देती है जब कि आप भरी टीम के साथ आपको नका मिक्से कड़ता है तो यह जफिर लंका एशिया कप की रनर आप यह हैं कि दूसरे नमबर पाने वाली ऐशिया कप से उसको वर्ल्डीरकार्ड पकसन्टीम नेना है उनको चेस किया 345 ताएंग तो यह वर्ल्ड कार्ड यह नदेखना है मिलते हैं नए वीडियों आप तब तक दीजाए जाज़त